गोल्डन समय है इस समय Hotel Management ज्वाइन करने का। इस समय नहीं ज्वाइन किया तो इतना पछताने वाले हैं आप कि इसकी कोई हद नहीं है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं because ऐसा डेटा कहते हैं। इस समय जितनी जरूरत है हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में मैन पावर की, शायद मैंने पिछले पिछले 25 साल में कभी नहीं देखी। ऐसा क्यों हुआ, इसका बहुत बड़ा सिंपल सा रीजन है और ये इस समय कितना फायदेमंद का सौदा बन के सामने आया है जो आप आज पूरे के पूरे इस वीडियो में आप देखने वाले हैं। तो अगर आप Hotel Management करना चाहते हैं इस साल या अगले साल या अगले दो साल के और तक एडमिशन लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। अगर एक सेकंड भी आज आपने मिस किया तो बहुत कुछ मिस होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं आज आपको बताने वाला हूं कि क्यों ये राइट समय है Hotel Management करने का। देखिए, हुआ यूं दो साल से होटल इंडस्ट्री पूरी बर्बाद हो गई थी और इतनी नेगेटिव मार्केटिंग हुई है इस इंडस्ट्री की कि जिसकी कोई हद नहीं। ये कोर्स बर्बाद है, ये कोर्स खत्म हो चुका है और कुछ कुछ तो हद तक सही भी था क्योंकि होटल इंडस्ट्री ही खत्म हो चुकी थी। कितने hotels बंद हो चुके हैं और कितने बंद होने के कगार पे थे। मगर सेकेंड वेव के बाद दोबारा कोरोना गया। अब जब कोरोना चला गया, ऐसी रिकवरी हुई, ऐसी रिकवरी हुई कि होटल इंडस्ट्री को भी उम्मीद नहीं थी। मैं खुद होटल इंडस्ट्री में हूं, हमें तो उम्मीद ही नहीं थी कि बिजनेस इतना भयंकर तरीके से बाउंस बैक करेगा, पर बाउंस बैक किया और बाउंस बैक ऐसा किया कि मैन पावर उस बिजनेस को संभालने के लिए मिल ही नहीं रही किसी भी लेवल पे। हुआ यूं, दो साल से जब होटल बंद थे तो बहुत सी मैन पावर ने कुछ ऑल्टरनेटिव करियर्स चुन लिए, उन्होंने कुछ और काम कर लिए जिसमें वो अब टिकना चाहते हैं, अब वो वापस नहीं आना चाहते हैं, थोड़े इनसिक्योर हो गए। और ये अपॉर्चुनिटी बन के आया उन लोगों के लिए जो होटल इंडस्ट्री अब ज्वाइन करना चाहते हैं। अगर आप अभी ज्वाइन करेंगे होटल इंडस्ट्री तो तीन साल बाद पास आओगे, अगर आप सेकेंड ईयर में तो दो साल में, थर्ड ईयर में तो एक साल में, और इतना गोल्डन पीरियड बन गया है ये। अब हो क्या रहा है, हर सबको देखिए किसको ट्रेंड मैन पावर नहीं चाहिए। अब ट्रेंड मैन पावर मिलनी मुश्किल है, हालांकि Hotel Management कॉलेज बहुत हैं, जितनी रिक्वायरमेंट है उससे ज्यादा लोग हैं, तो फिर शॉर्टेज है क्यों? शॉर्टेज इसीलिए है, ज्यादातर कॉलेज जो ये प्राइवेट खुले हैं दुकान की तरह आजकल, वो अच्छा एजुकेशन दे नहीं रहे, और जो स्टूडेंट्स निकल रहे हैं उनको नॉलेज की भी कमी है, उनमें वो स्किल सेट है ही नहीं, उनके दिमाग में पता नहीं है कहां से आया हुआ है कि पास होते ही मैं तो जनरल मैनेजर बनने वाला हूं, तो वो उस एटीट्यूड के साथ ज्वाइन ही नहीं करते होटल इंडस्ट्री, और ये एक मुसीबत का सबब बन गया है। तो राइट मैन पावर मिल ही नहीं रही। तो अगर आपका राइट एटीट्यूड है और अगर आप राइट मैन पावर बन सकते हो तो आप जरूर इसमें ट्राई कर सकते हैं होटल इंडस्ट्री का ज्वाइन करना। अब अगर इस समय आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको करना क्या होगा? पहला चीज, कोशिश करिए कि मुझे किसी ना किसी आईएचएम में मिल जाए। Institute of Hotel Management Catering Technology and Applied Nutrition affiliated to National Council of Hotel Management, और जो बीएससी डिग्री देते हैं Hotel Management की। अगर आपको उसमें मिल जाता है, आपकी मर्जी का शहर नहीं भी मिलता है, ले लीजिए। देखिए, सबसे बड़ी बात है गवर्नमेंट के कॉलेज हैं। दूसरी बात, फीस इतनी ज्यादा नहीं होती, आप तीन, साढ़े तीन, चार लाख में मैक्सिमम Hotel Management करके निकल जाएंगे। तो जो आपका रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट है बहुत ही बढ़िया आने वाला है। हर आईएचएम का लगभग कैंपस ठीक ठाक ही होता है। यस, टॉप टेन आईएचएम जिनका होता है उनका ज्यादा अच्छा होता है, मगर बाकियों का भी अच्छा होता है। हाँ, मगर आप अगर चाहते हैं कि मेरे को तो बिल्कुल ए क्लास कॉलेज में ही जाना चाहे वो प्राइवेट हो, फिर तो मैंने इसके वीडियोस बना रखे हैं टॉप टेन कॉलेजेस का, आप देख लीजिए, आप उनको भी चुन कर सकते हैं। कॉलेज वो अच्छे हैं, महंगे हैं, तो अगर आप चाहते हैं उसमें जाना तो आप जा सकते हैं, मगर इस समय जरूर कर लीजिए Hotel Management अगर आपकी लिस्ट में ये था। अगर ये लिस्ट में नहीं था तब तो कोई बात ही नहीं, तब तो आपके लिए वीडियो बेकार है। मगर आपके किसी ऐसे दोस्त के ये वीडियो काम आ सकता है जो Hotel Management करना चाहता है, तो जरूर उसको ये वीडियो रिफर कीजिएगा, बिकॉज इस करियर के बेनिफिट्स बहुत हैं। अब मैं क्यों आपको इस समय गोल्डन अपॉर्चुनिटी बोल रहा हूं? देखिए, अच्छी ट्रेंड मैन पावर की डर्ट इस समय होटल इंडस्ट्री में नहीं है, शिपिंग इंडस्ट्री में भी है, हॉस्पिटल्स में भी है, क्रूज लाइनर्स में है, एयरलाइंस में है, और इन सब जगह ज्वाइन करते हैं होटल इंडस्ट्री के लोग। यही अच्छी बात है। तो आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे अगर आप ये करियर चुनते हैं। और सबसे बड़ी बात, कई लोग तो आजकल सिर्फ Hotel Management इसीलिए कर रहे हैं कि हमको एक टेक्निकल डिग्री मिल जाएगी। तो कई इसके पैमाने, कई इसके बेनिफिट्स हैं। You won't lose anything, it is all gain, gain and gain this. So stick to my video and I am telling you, इस समय जो अपॉर्चुनिटी है उसका लाभ उठाइए। अभी भी समय है, Hotel Management कर लीजिए, आप परेशान नहीं होंगे। मेरा नाम शेफ रवि सावंत है और मैं काफी समय से इस इंडस्ट्री में हूं। अगर मेरे से कोई हेल्प चाहिए, बहुत से लोग आजकल लेने भी लग गए हैं, आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं जरूर हेल्प करूंगा आपकी।